नमस्कार, NAGPUR_HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
भारतीय मानव सुरक्षा सेवा संघ के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में महाराष्ट्र के पदाधिकारियों ने इस्कॉन मंदिर के गायक कलाकारों के सहयोग से पंचवटी वृद्धाश्रम में सुंदर भजनों का आयोजन किया। महाराष्ट्र राज्य महिला उपाध्यक्ष डॉक्टर कमला मोहता, संपर्क प्रमुख राजेश दुबे, गोपाल साहनी, अंगद सोलंकी, कंचन गांधी, शशि चांडक, पुष्पा माहेश्वरी, पूजा सोमानी, मंगला चांडक, इन्होंने वृद्धाश्रम की संचालिका टिकेकर मैडम और भागवत मैडम का शॉल, श्रीफल व साड़ी देकर सत्कार किया। साथ में सुंदर भजन गायक सुदामा प्रभु, विशाल प्रभु, जगनेश प्रभु, कुणाल प्रभु, योगेश व अजय प्रभु का भी शॉल श्रीफल देकर सत्कार किया गया। वृद्धाश्रम निवासियों ने इस्कॉन मंदिर के गायकों द्वारा प्रस्तुत भजनों का भरपूर आनंद लिया। एक शाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम के 22 दिवसीय कार्यक्रम समापन समारोह के दौरान आयोजित सांस्कृतिक कार्यक्रम में रॉयल चैलेंज चिल्ड्रन क्लब के बच्चों द्वारा देशभक्ति गीतों पर आधारित डांस प्रस्तुतियों ने आमंत्रित अतिथियों एवं रहवासियों का मन मोह लिया। पूरा परिसर देशभक्ति के सागर में डूबा हुआ प्रतीत हो रहा था। सामाजिक दूरी के नियम का पूर्ण रूप से पालन करते हुए दर्शकों के बैठने का उत्तम प्रबंध किया गया था। कार्यक्रम के दौरान अतिथिगण सुनीता अनेजा, अधिवक्ता संगीत सांबले, माया पोटवार, स्वाति जायसवाल, वर्षा बोंद्रे, संध्या कोसेकर, रुक्मिणी राठौड़, रीना सिंह, भावना भटेजा, ज्योति धनवानी, माही राघवानी, अधिवक्ता हेमलता सिंहवाहिनी का सत्कार आजाद यूथ फोर्स वर्धामना महिला ब्रिगेड के प्रतिमा राव, अनिता चौधरी, अश्विनी माले, श्वेता मिश्रा, नैना शर्मा, वैशाली इटकर, इंदु मिश्रा, रागिनी इटकर द्वारा किया गया। साथ ही वरिष्ठ नागरिक सम्मान उपक्रम के अंतर्गत 5 वरिष्ठ महिलाओं एवं पुरुषों को भी सम्मानित किया गया। मंच संचालन अधिवक्ता सुरेंद्र मिश्रा द्वारा हमेशा की तरह ही जोशीले अंदाज में किया गया। कार्यक्रम का सफल संचालन आजाद यूथ फोर्स के सदस्य वीरेंद्र चौधरी, संजय राव, कपिल वर्मा, गोविंदा माले, नवीन शर्मा, भेलेंद्र भोंगाड़े, एकनाथ इंटकर, राकेश त्रिपाठी, ओम प्रकाश शर्मा द्वारा किया गया। अपने जीवन काल में अपने बच्चों के जीवन में बाहर लाने वाले बुजुर्गों को उनके जीवन के सांझ में एक अच्छा संदेश देने के लिए पंचवटी वृद्धाश्रम के सभी बुजुर्गों में अत्यावश्यक सामग्रियों का वितरण किया गया। भारत को विश्व में नई दिशा में ले जाने वाले भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर भारतीय एकता संघ और भाजपा पदाधिकारियों द्वारा यह कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में विधायक कृष्णा खोपड़े के नेतृत्व में बुजुर्गों में किट का वितरण किया।
इस अवसर पर प्रदेश प्रवक्ता चंदन गोस्वामी, प्रदेश महामंत्री उत्तर भारतीय मोर्चा संजय पांडेय, सह मीडिया प्रभारी सुधीर श्रीवास्तव, संदीप अग्रवाल, श्याम बहादुर शाह, विजय गुप्ता, जय कुमार गुप्ता, अशोक शर्मा, राजन माझी, मनोज शर्मा, आध्यात्मिक प्रकोष्ठ अध्यक्ष चंद्रिका पांडेय, त्रिलोकी महतो, वकील शर्मा, विनोद शर्मा, रोशन सिंह, बाबूलाल तिवारी, बृजमोहन साव, अवधेश गुप्ता, मुकेश गुप्ता, नीलेश शर्मा, रवि गुप्ता, रविंद्र महतो, अशोक भारती, निहाल यादव, करण देव आदि भाजपा कार्यकर्ता पदाधिकारीगण मौजूद थे। राष्ट्रीय कृषि प्रदर्शनी एग्रोविजन के समापन पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने घोषणा की है कि देश का पहला एग्रो कन्वेंशन सेंटर Nagpur में स्थापित किया जाएगा। एग्रोविजन का समापन सोमवार को कवि सुरेश भट्ट हॉल में हुआ। इस मौके पर सांसद रामदास तडस, माफसू के कुलपति आशीष पातुरकर, पूर्व विधायक पाशा पटेल, पूर्व विधायक प्रोफेसर अनिल सोले, एग्रोविजन सलाहकार समिति के अध्यक्ष डॉक्टर सी डी माई, संयोजक गिरीश गांधी, आयोजन सचिव रवि बोरटकर, रमेश मानकर, राजेश बागड़ी आदि मान्यवर उपस्थित थे। गडकरी ने कहा कि फुटाला तालाब के निकट कृषि विद्यापीठ स्थल पर किसानों का फसलों की जानकारी देने के लिए कन्वेंशन सेंटर बनाया जा रहा है। परियोजना रिपोर्ट तैयार है और 15 दिनों में प्रस्तुति की जाएगी। उन्होंने आशा व्यक्त की कि यह पूरे देश के लिए प्रेरणा का स्रोत होगा। वर्धा मार्ग पर रेडिसन ब्लू होटल के पास इस परियोजना के लिए जगह दिलाने का प्रयास किया जा रहा है ताकि एग्रोविजन प्रदर्शनी नियमित रूप से शुरू रह सके। इसके अलावा स्थायी भूमि एग्रोविजन ट्रस्ट द्वारा खरीदी जा रही है, जहां किसानों को साल भर प्रशिक्षण दिया जा सके। जैविक कृषि उत्पादों के लिए एक स्थायी बाजार भी उपलब्ध होगा। आदिवासी हलबा समाज के हलबा इरगाल महामोर्चा के जगदीश खापेकर के नेतृत्व में समाज की मांगों को लेकर अनशन किया जा रहा है। सोमवार को अनशनकारियों ने आक्रोश जताते हुए Nagpur के झाड़े चौक पर चल रहे अनशन स्थल पर सरकार के विरोध में मुंडन करके सरकार के खिलाफ विरोध जताया। मुंडन आंदोलन में श्रावण खापेकर, ओम प्रकाश पौनीकर, गजानन बनारकर, राजू बोकड़े आदि ने मुंडन किया। इसके अलावा उपोषणकर्ता रवि पौनीकर, रवि पराते, दुर्गेश पारखेड़कर, दीपक देवघरे, शुभम पौनीकर, पुरुषोत्तम सेलोकर, विलास पराते, प्रेमलाल भांततकर, राजू धकाते, चेतन निखारे, अश्विनी अंजीकर, मोतीराम मोहाड़ीकर, दीपक उमरेडकर, आशीष गडीकर, विनोद पौनीकर, संदीप चीजगरे, प्रमोद गडीकर, पंकज निमजे, शंकर रणदीवे, मोरेश्वर पराते, प्रदीप पौनीकर, शेखर पौनीकर व अन्य आंदोलनकारी उपस्थित थे।
वर्षों से निरंतर चल रहे महावीर तिथि दर्पण 2022 का लोकार्पण हाल ही में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी के हस्ते उनके निवास स्थान वर्धा रोड पर संपन्न हुआ। इस लोकार्पण समारोह में महावीर यूथ क्लब के केंद्रीय अध्यक्ष दिनेश सावलकर, क्लब के केंद्रीय सचिव, महाराष्ट्र के अध्यक्ष तथा भाजपा जैन प्रकोष्ठ महाराष्ट्र के सरचिटनीस प्रशांत मानेकर जैन, क्लब के केंद्रीय उपाध्यक्ष नितिन नखाते, मंगेश बिबे, जैन समाज प्रमुख पदाधिकारी में Nagpur गौरव, भारतवर्षीय दिगंबर तीर्थ क्षेत्र कमेटी के राष्ट्रीय महामंत्री संतोष जैन, अभय कुमार पनवेलकर, डॉक्टर संतोष मोदी, महेंद्र कटारिया, सतीश जैन पेंढारी, अजय टक्कामोरे, हरीश जैन, पंकज बोहरा, अनिल जैन, शीतल जैन, अनूप गिल्लरकर, अनिल दानी आदि उपस्थित थे। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने महावीर यूथ क्लब द्वारा विगत 26 वर्षों से चलाए जा रहे सामाजिक, धार्मिक, क्रीड़ा विषयक सेवा की प्रशंसा करते हुए क्लब के युवाओं को शुभकामनाएं दी और उन्हें प्रोत्साहित किया। नितिन गडकरी को जैन संत की किताब, जैन दुपट्टा, मोतीमाला, शॉल देकर सम्मानित किया गया। क्लब के सचिव प्रशांत मानेकर जैन ने क्लब के कार्य के साथ जैन समाज Nagpur की जनगणना के कार्य की गतिविधियों से भी गडकरी को अवगत कराया। स्वतंत्र भारत के प्रथम कृषि मंत्री एवं शिक्षा महर्षि डॉक्टर पंजाब राव देशमुख की जयंती के अवसर पर महाराज बाग चौक स्थित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया। उन्होंने किसानों की स्थिति में सुधार के लिए भारत कृषक समाज की स्थापना की थी। कार्यक्रम का संचालन राष्ट्रवादी महिला कांग्रेस की अध्यक्ष अध्यक्ष लक्ष्मी सावरकर ने किया। इस अवसर पर मनीषा गोडबोले, मंडल अध्यक्ष प्रीति पंधराम, भारती गायधने, लता क्षीरसागर, योगिता नवघरे, सोनी मंडल, रेशमा पानतावने, ज्योति महाजन, नीलम उमाठे, सिंधु कामले, इंदिरा मंडल, ज्योति कृपाण, रीना लांजे आदि मौजूद थे। हजरत सैयद मोहम्मद पहलवान शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह दरगाह की ओर से एक दिवसीय भव्य निःशुल्क स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन गौसिया मदरसा मस्जिद गरीब नवाज बोरियापुरा में किया गया। आंखों की जांच, दांतों की जांच व डिजिटल एक्सरे सभी जांच निःशुल्क कराई गई। शिविर में 150 से ज्यादा लोगों ने आंखों की जांच करवाई और 150 लोगों ने डिजिटल एक्सरे का लाभ उठाया। शिविर में सृष्टि नेत्र अस्पताल और एक्सरे में मेट्रो स्कैन ने अपनी सेवा दी। कार्यक्रम को सफल बनाने हेतु सैयद दानिश अली, जुल्फिकार अहमद शानू, एजाज चिश्ती, मोहम्मद रियाज, शाहिद रंगूनवाला, हाजी फिरोज, मोहम्मद वकील, वसीम खान, जफर सोलंकी, अली खान, मोहम्मद अशरफ, कमर अली दरवेज, जावेद खान, शोएब अहमद, मोहम्मद गौस आदि ने सहयोग किया।
पांडे लेआउट स्नेहनगर खामला विट्ठल रुक्मिणी मंदिर में अठारह महापुराणों की दिव्य श्रृंखला में श्री नारद महापुराण की कथा आचार्य राजनलाल महाराज ने सुनाई। कर्मयोगी भरत दुष्यंत कुमार भरत, भक्तयोगी भरत प्रभु श्री रामचंद्र के छोटे भाई भरत और ज्ञानयोगी भरत श्री जड़ भरत, इन तीनों के कारण यह देश भारत भूमि कहलाई। यह भारत भूमि कर्म, ज्ञान और भक्ति से भरी हुई है। महाराज ने खंडिका का भी वर्णन किया है, जिसमें जीव, प्राण, आत्मा का दिव्य महत्व बताया गया तथा भगवान के प्रथम अवतार के चरित्र का भी विस्तार से वर्णन किया गया। सुंदरकांड महिला मंडल, नगर विट्ठल रुक्मिणी मंदिर समिति, खामला शारदा माता मंदिर, हनुमान मंदिर समिति एवं गायत्री महिला मंडल सभी मंडलों के सहयोग से आयोजित दिव्य कथा में सुबह पूजन का समय साढ़े आठ बजे एवं कथा का समय दोपहर तीन बजे से लेकर छह बजे तक रखा गया है। आयोजकों ने भक्तों से कीर्तन व कथा का लाभ लेने की अपील की है। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामवाड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर मनपा स्त्री अस्पताल, पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। इंसान गरीब होने से असफल नहीं होता, बल्कि वो आलसी प्रवृत्ति, मानसिक दुर्बलता से असफल होता है। यह प्रतिपादन क्लिक टू क्लाउड के सीईओ प्रशांत मिश्रा ने NAGPUR विभाग के युवक युवतियों के हेतु क्लिक टू क्लाउड के सहयोग से तथा बेटियां शक्ति फाउंडेशन NAGPUR एवं छत्रपति शिवशंभू प्रतिष्ठान के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित निःशुल्क पुलिस सेना भर्ती पूर्व प्रशिक्षण शिविर में दिया। Ishwar Deshmukh college of physical education Nagpur के विशेष सहयोग से तीन महीने के निःशुल्क पुलिस सेना भर्ती पूर्व प्रशिक्षण शिविर का आयोजन NAGPUR में किया गया है। 15 दिसंबर 2021 से 14 मार्च 2022 तक चलने वाले इस प्रशिक्षण शिविर में NAGPUR ग्रामीण, गोंदिया, भंडारा, चंद्रपुर, वर्धा, गढ़चिरौली के दुर्गम क्षेत्रों के 60 युवक युवतियों को पुलिस सेना में भर्ती पूर्व प्रशिक्षण NAGPUR शहर में दिया जा रहा है। इस शिविर में निवास, ट्रेनिंग, प्रतियोगिता परीक्षा का प्रशिक्षण और अन्य सभी सुविधाएं प्रशिक्षणार्थियों को निःशुल्क दी जा रही है। शिविर का उद्घाटन समारोह Ishwar Deshmukh college of physical education Nagpur के सभागार में संपन्न हुआ। समारोह में बतौर कार्यक्रम अध्यक्ष तथा उद्घाटक के रूप में प्रशांत मिश्रा तथा मुख्य अतिथि के तौर पर शारदा नायडू तथा बेटिया शक्ति फाउंडेशन के मुख्य मार्गदर्शक अरविंद पाठक उपस्थित थे।
NAGPUR जिले में दो दिन पूर्व ही एक ही दिन में 32 मरीज मिलने के बाद अब मंगलवार को पुनः 44 नए पॉजिटिव पाए गए हैं। इस कोरोना का मिनी विस्फोट, इसे कोरोना का मिनी विस्फोट कहा जा रहा है। यह बात इस बात का संकेत है कि NAGPUR में कोरोना तेजी से फैलने की राह पर है। इसी कारण नागरिकों को कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर अब और अधिक सावधानी बरतने की जरूरत है। मंगलवार को NAGPUR जिले में पॉजिटिव पाए गए मरीजों का आंकड़ा इस महीने में सर्वाधिक है। मंगलवार को NAGPUR जिले में कुल 44 कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए। इसमें NAGPUR शहर के 34, ग्रामीण अंचल के 3 तथा NAGPUR जिले के बाहर के 7 मरीजों का समावेश है। जिले में एक्टिव केसेस की संख्या अब एक सौ बावन हो गई है। देश भर में जहां ओमिक्रॉन अपने पैर जमाता हुआ नजर आ रहा है, वहीं कोरोना वायरस के मामलों में NAGPUR सहित महाराष्ट्र में भी बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। रविवार को NAGPUR जिले में जहां 32 मरीज कोरोना पॉजिटिव मिले थे, वहीं एक दिन बाद ही यानी मंगलवार को NAGPUR जिले में कुल 44 मरीज कोरोना पॉजिटिव सामने आए, जिससे स्वास्थ्य विभाग, जिला प्रशासन और महानगर पालिका प्रशासन के अधिकारी काफी चिंतित है। जब तक आम जनता के प्रति प्रतिबद्धता नहीं होगी, तब तक व्यंग में सरोकार नहीं होगा। प्रतिबद्धता और ईमानदारी में कमी के कारण व्यंग में सरोकार कम नजर आ रहा है। यह बात व्यंग्यकार डॉक्टर सेवाराम त्रिपाठी ने कही। व्यंग्यधारा की ओर से छियासवीं ऑनलाइन वीडियो व्यंग विमर्श गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसका विषय समकालीन व्यंग के सरोकार था। इस अवसर पर बतौर विशिष्ट वक्ता डॉक्टर त्रिपाठी बोल रहे थे। अन्य विशिष्ट वक्ताओं में बी एल आच्छा, राजेंद्र वर्मा तथा डॉक्टर रमेश तिवारी का समावेश था। डॉक्टर त्रिपाठी ने कहा कि व्यंग्य एक कठिन कला है, उसे बाजार न बनाएं। व्यंग्य लिखने के लिए साहस और पक्षधरता जरूरी है। समय की जटिलता और चक्रों को समझने का प्रयास करें, आत्मालोचना करें। राजेंद्र वर्मा ने कहा कि जब तक व्यंग्य आम आदमी से नहीं जुड़ेगा, तब तक उसमें सरोकार नहीं होगा। गोलमोल बातें करने के बजाय ईमानदारी से लिखे। बी एल आच्छा ने कहा कि व्यंग्यकार का लेखकीय विवेक जागृत होना चाहिए, जिसके साथ अन्याय हो रहा है उसके साथ खड़ा होना होगा। डॉक्टर रमेश तिवारी ने इस बात पर चिंता जताई कि परंपरागत सरोकार कम हो रहा है।
खापरखेड़ा कोराडी के बिजली घर को कोयला आपूर्ति के लिए कन्वेयर बेल्ट एवं स्ट्रक्चर का सभी निर्माण कार्य करने का ठेका इसजेक कंपनी को दिया गया था। पिछले तीन वर्षों से इसजेक कंपनी अत्यंत धीमी गति से कार्य कर रही है। इसके अलावा कंपनी की घटिया कार्य प्रणाली के चलते प्रोजेक्ट लंबे समय तक खींचता जा रहा है। इसका खामियाजा खापरखेड़ा कोराडी बिजली घर को उठाना पड़ रहा है। इसके बावजूद महाजेनको के अधिकारी मामले को गंभीरता से नहीं ले रहे हैं और महाजेनको मुंबई मुख्यालय भी कन्वेयर बेल्ट के निर्माण को लेकर मूक दर्शक बनी हुई है। ठेकेदारों को वेतन के अभाव में निर्माण कार्य बंद पड़ा है। कन्वेयर बेल्ट निर्माण कार्य में कार्यरत ठेकेदारों को पिछले पाँच छह महीनों से वेतन न मिलने से ठेकेदारों ने निर्माण कार्य बंद कर दिया है। कंपनी के आला अफसर भी निर्माण कार्य को लेकर दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। इसकी मुख्य वजह महाजेनको के अधिकारियों की निष्क्रियता बताई जा रही है। बकाया राशि के लिए इसजेक कंपनी के अधिकारियों से बात करने पर कंपनी प्रशासन तारीख पे तारीख देती आ रही है।
लेकिन कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो रही है। ठेकेदारों द्वारा अधिकारियों से मोबाइल पर बात करने पर अधिकारी या तो कॉल नहीं उठाते हैं या तो उनका मोबाइल बंद रहता है। संजय गांधी निराधार योजना के अनुदान को लेकर राजनीति होने लगी है। हाल ही में भाजपा के जिला परिषद सदस्यों ने इस विषय को लेकर जिलाधिकारी आर विमला को जिलाधिकारी कार्यालय में जाकर एक ज्ञापन सौंपा। प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व जिला परिषद सदस्य मोहन माकड़े ने किया। लंबित अनुदान जल्द से जल्द देने की मांग की गई। हालाँकि राजनीति जो भी हो, भाजपा प्रतिनिधि मंडल ने आरोप लगाया है कि निराधारों को राज्य सरकार नजरअंदाज कर रही है। संजय गांधी निराधार योजना व श्रवण बाल सेवा योजना के अंतर्गत वृद्ध, विधवा, दिव्यांग व निराधार को हर माह मिलने वाला अनुदान रोक दिया गया है। बार बार निवेदन के बाद भी निराधारों की याचना नहीं सुनी जा रही है। हालात इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि निराधारों को सड़क पर उतरकर सरकार के विरोध में प्रदर्शन करना पड़ रहा है। कांग्रेस, शिवसेना व राकांपा के नेता इस मामले को लेकर चुप्पी साधे हुए हैं। जिलाधिकारी कार्यालय पर पहुँचे भाजपा प्रतिनिधि मंडल में सतीश उमरे, व्यंकट कारेमोरे, सुभाष गुजरकर, कैलाश बरबटे, पुष्पा चापले, सतीश डोंगरे, राधा अग्रवाल, अर्चना गिरी, अनीता वलके, कविता साखरवाड़े, प्रमीला दंडारे, मनीषा फेंडर आदि शामिल थे। श्री संत शिरोमणि संताजी जगनाड़े महाराज पालकी और संत तुकाराम महाराज के गाठे का लोगों ने उत्साहपूर्वक स्वागत किया। पालकी का स्वागत करते हुए बड़ी संख्या में नागरिकों ने महाराजा के जूते और किताबों का दर्शन किया। महाराष्ट्र प्रांत की ओर से तैलिक महासभा संत जगनाड़े महाराज, संत शिरोमणि जगनाड़े महाराज की रथ यात्रा का आयोजन किया गया। रथ यात्रा पूरे राज्य में चल रही है और यात्रा मंगलवार को कामठी शहर पहुँची। सबसे पहले तीर्थ यात्रा का गोयल टॉकीज रोड पर श्री छत्रपति शिवाजी महाराज चौक क्षेत्र में भव्य स्वागत किया गया। यहाँ पालकी पूजन व महाप्रसाद का वितरण किया गया। इस मौके पर महाराष्ट्र प्रांतिक तैलिक महासभा के कामठी अध्यक्ष राधेश्याम हटवार, सचिव शंकरराव वाड़ी भस्मे, कोषाध्यक्ष सुरेश भन्नारे, हरिहर गायधने, होमेश्वर चकोले, सविता कुल्लरकर, सरपंच मंगला मनीष कारेमोरे, गजानन बावनकुले, रामेश्वर बावनकर, मारोतराव वैद्य, ताराचंद मुंडले, भैयालाल माकड़े, मुकेश चकोले, अंकुश बावनकुले, धनंजय सरोदे, रमेश कारेमोरे, अंकिता कोविद तलेकर, चंदू पडोले, राधेश्याम जिपकाटे, शांता गायधने, कोविद तलेकर, दिलीप वैरागड़े, नरेश चकोले, महादेव बाड़बुधे, गोपाल वंजारी, विजय भीवगड़े, प्रमोद बावनकुले, मनीष रेवातकर, सचिन देशमुख, सोनू कोसुडकर, गजानन वाड़ी भस्मे, राजेश भस्मे, शरद श्रावणकर, विलास लांजेवार, प्रकाश वंजारी, महेश वंजारी आदि तैलिक समाज के गणमान्य व्यक्ति मौजूद थे। NAGPUR जिले के हिंगना तहसील के वाना डोंगरी के मंडल अधिकारी राजेश चुटे एवं सतीश तिवारी को मतदाता विश्लेषण में त्रुटिपूर्ण कार्य करने पर निलंबित किए जाने के विरोध में सावनेर तहसील कार्यालय के समस्त मंडल पदाधिकारियों एवं पटवारियों ने 23 दिसंबर से अनिश्चितकालीन कार्यबंद आंदोलन कर दिया है।
इस आंदोलन के पांचवें दिन सावनेर तालुका के मंडल अधिकारियों और पटवारियों ने वरिष्ठ अधिकारी तथा राज्य सरकार का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने हेतु भजन और राम नाम का जाप किया। बालाजी भजन मंडल खरडुका के दशरथ खेकरे, गजानन कापसे, श्रीकांत मेकलोर, पांडुरंग घोरमरे, तुलसीराम कापसे, भुजंग कापसे, आनंद कापसे तथा बालाजी भजन मंडल के सहकारी सदस्यों ने कर्णप्रिय भजन तथा रामगुन गाकर वरिष्ठ अधिकारियों तथा राज्य सरकार का ध्यान आकर्षित करने हेतु परिश्रम ले रहे हैं। तहसील कार्यालय सावनेर के परिसर में मंडल अधिकारी राजेश वखारे, शरद नंदुरकर, के एच कनौजे, अमोल हांडा और प्रवीण मेश्राम के नेतृत्व में कार्यालय परिसर में जारी आंदोलन का ये पांचवा दिन था। हिंगना तालुका के पटवारी तथा मंडल अधिकारी के निलंबन को तत्काल रद्द करने की मांग गुस्साए कर्मचारियों द्वारा की जा रही है। जिले के ग्रामीण क्षेत्र के हर एक दिव्यांग निवासी को सरकारी योजनाओं का लाभ मिले, इस मुख्य उद्देश्य से दिव्यांग व्यक्ति हक अधिनियम 2016 के तहत राज्य सामाजिक न्याय व विशेष सहायता विभाग द्वारा 2 दिसंबर को निर्णय लिया गया। इस निर्णय के तहत 21 प्रकार के दिव्यांग व्यक्तियों को मुख्य प्रवाह में लाकर निर्धारित समय पर ऑनलाइन प्रमाण पत्र दिलाने स्थानीय ग्रामीण अस्पताल में शिविर आयोजित किया गया। शिविर में मेयो चिकित्सा महाविद्यालय NAGPUR में कार्यरत चिकित्सक एवं दिव्यांग प्रमाण पत्र मंडल के सभी विशेषज्ञ चिकित्सक के सहयोग तथा जिला समाज कल्याण विभाग, जिला दिव्यांग पुनर्वसन केंद्र के संयुक्त तत्वावधान में जांच शिविर का आयोजन किया गया। जांच के बाद स्वावलंबन ऑनलाइन पोर्टल द्वारा लाभार्थियों को प्रमाण पत्र व वैश्विक पहचान यूडीआईडी कार्ड घर पहुंचाकर देने का प्रायोजन रखा गया। इस शिविर में 300 अस्थिव्यंग व्यक्ति, इक्यावन अंधे व्यक्ति समेत कुल मिलाकर पाँच लाभार्थियों का विशेषज्ञों द्वारा जांच किया गया। जिला परिषद समाज कल्याण समिति के सभापति नेमावली माटे ने बताया कि राज्य में सबसे पहले ये योजना NAGPUR जिले में चलाई जा रही है। कोरोना काल में सांता क्लॉज जैसे कार्य कर लोगों की जान बचाने वाले तथा अनेक जरूरतमंदों को खाना खिलाने वाले वाड़ी के कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारी एवं हिंगना विधानसभा अध्यक्ष अश्विन बैस ने समाज के हित में बहुत काम किए हैं। उनके कार्य को गंभीरता से देखते हुए क्रिश्चियन समुदाय के सदस्यों ने अश्विन बैस का स्वागत और सत्कार किया। क्रिसमस त्योहार के उपलक्ष्य पर द बंजारा डेवलपमेंट सोसाइटी द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में अश्विन बैस का सत्कार कर उन्हें प्रोत्साहित किया गया। इस दौरान कोरोना काल में जो कार्य बैस ने किए हैं उनका संज्ञान लेते हुए मान्यवरों ने कहा कि इससे समाज के लोगों को काफी सहायता मिली। सभी उपस्थित गणमान्य व्यक्तियों द्वारा बैस के कार्यों की सराहना की गई। साथ ही कार्यक्रम आयोजक तथा क्रिश्चियन समुदाय के सदस्यों का बैस ने आभार माना। NAGPUR महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने मंगलवार को प्लास्टिक पतंग के खिलाफ कार्रवाई जारी रखी और 500 प्लास्टिक पतंग जब्त किए। इस कार्रवाई में दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। एनडीएस दस्ते के सदस्यों द्वारा लक्ष्मीनगर जोन के अंतर्गत सात पतंग की दुकानों का निरीक्षण किया गया और 500 प्लास्टिक पतंगे जब्त किए गए। टीम ने 10 जोन में सत्तावन दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा एनडीएस दस्ते ने कोरोना प्रोटोकॉल के उल्लंघन के लिए तीन प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई करते हुए पंद्रह हजार रुपए का जुर्माना भी वसूला।
टीम ने बयालीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का भी निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने ये कार्रवाई की।
तो NAGPUR_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।